जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं रविंद्रनाथ टैगोर जी के शिक्षा दर्शन, शिक्षा में उनका योगदान क्या रहा और शिक्षा के क्या उद्देश्य और शिक्षा के क्या वो सिद्धांत दिए थे, इस विषय में हम बात करेंगे। देखिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कभी पूछता है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी का शिक्षा में क्या योगदान रहा, या फिर रविंद्रनाथ टैगोर जी के शिक्षा दर्शन से आप क्या समझते हैं, उनके उद्देश्यों और उनके सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी समस्याएं सॉल्व हो जाएंगी रविंद्रनाथ टैगोर के शिक्षा दर्शन की से जुड़ी हुई। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बिना किसी देरी के दोस्तों। रविंद्रनाथ टैगोर जी के बारे में थोड़ी सी बेसिक जानकारी, इनके जीवन से जुड़ी हुई जानकारी हम थोड़ा सा हासिल कर लेते हैं कि देखिए, रविंद्रनाथ टैगोर जी का जन्म 7 मई को 1861 ईस्वी में बंगाल के एक शिक्षित एवं धनी तथा सम्मानित परिवार से हुआ था। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर जी को अन्य किस नामों से जाना जाता है? इन्हें रविंद्रनाथ ठाकुर और गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। और एक और चीज़ बताते हैं, अंग्रेजों ने इन्हें सर की उपाधि दी थी। ठीक है, अंग्रेजों ने इन्हें सर की उपाधि थी, जो कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद इन्होंने सर की उपाधि अपनी वापस लौटा दी थी। ठीक है, तो इनको अन्य किन नामों से जाना जाता है? रविंद्रनाथ टैगोर जी को रविंद्रनाथ ठाकुर अथवा गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। गुरुदेव जी विश्वविख्यात कवि थे, साहित्यकार, दार्शनिक और भारतीय साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता थे। तो रविंद्रनाथ टैगोर जी को नोबेल पुरस्कार भी मिल जा चुका है। और याद रखिए कि एशिया के ये प्रथम व्यक्ति थे जिनको कोई नोबेल पुरस्कार मिला है। केवल भारत की नहीं बात कर रहे हैं, पूरे एशिया के ये प्रथम व्यक्ति थे जिनको नोबेल पुरस्कार मिला है। तो गुरुदेव जी एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता भी हैं। और दो देशों के राष्ट्रीय गीत इन्होंने ही लिखा है दोस्तों। माफ़ कीजिएगा, राष्ट्रगीत नहीं, राष्ट्रगान। ठीक है, तो दो देशों के राष्ट्रगान, नेशनल एंथम और रविंद्रनाथ टैगोर जी के ही द्वारा लिखा गया है। भारत का राष्ट्रगीत, सॉरी राष्ट्रगान जनगण मन अधिनायक जय है और बांग्लादेश के राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला इन्हीं की रचना है। ठीक है, तो दो देशों के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है भाई? रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं, रविन्द्रनाथ ठाकुर जी हैं और गुरुदेव जी हैं। तो ये हो गई थोड़ी सी बेसिक इनके बारे में जानकारी। आगे चलते हैं कि शिक्षा के बारे में ठाकुर जी ने क्या कहा था, हमारे गुरुदेव जी ने क्या कहा था। देखिए, गुरुदेव जी ने अपनी एक किताब पर्सनालिटी लिखी थी। ठीक है, तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी अपनी पुस्तक पर्सनालिटी में कहा था कि सर्वोत्तम शिक्षा वो है, बेस्ट शिक्षा, हाईएस्ट शिक्षा कौन है? सर्वोत्तम शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि को हमारे जीवन का समन्वय स्थापित करती हो। संपूर्ण सृष्टि से, इंटायर एग्जिस्टेंस से हमारा सामंजस्य स्थापित करती हो। इंग्लिश में बात करें दोस्तों, the highest education is that which make in our life harmony with all the existence. संपूर्ण सृष्टि से जब सामंजस्य स्थापित करती हो वही सर्वोत्तम शिक्षा कहलाती है। इसका मतलब समझ जाइए, इसका मतलब यह है कि इनके अनुसार सर्वोत्तम और बेस्ट शिक्षा वो है जो इंटायर वर्ल्ड से, पूरी दुनिया की जितनी भी चीज़ें एग्जिस्ट करती हों, हर एक इंसान, हर एक जीवन, हाँ, जीवित प्राणी, हर एक वस्तु, हर एक देश, हर एक व्यक्ति से समन्वय स्थापित कर दे, एक संबंध स्थापित कर दे, उनके लिए आपके दिल में प्यार और सम्मान की भावना उत्पन्न कर दे, वही सबसे बेस्ट, वही सबसे हाईएस्ट, वही सबसे सर्वोत्तम शिक्षा है। तो एक बार और देख लेते हैं दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अपनी पुस्तक पर्सनालिटी में लिखा है कि सर्वोत्तम शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करती है। इंग्लिश में the highest education is that which makes in our life harmony. Harmony का मतलब होता है सामंजस्य, ठीक है, संबंध, with all the existence of the world. अब यहाँ देखिए, संपूर्ण सृष्टि से रविंद्रनाथ टैगोर जी का आशय था कि संसार के प्रत्येक व्यक्ति, वो चाहे किसी भी देश का नागरिक हो, ठीक है, प्रत्येक सजीव प्राणी तथा संसार के हर वर्ग के लोगों के प्रति प्रेम और सद्भाव की समन्वय स्थापित हो जाए, ठीक है। तो इसी को इन्होंने कहा कि संपूर्ण सृष्टि से। तो शिक्षा के बारे में इनका ये अर्थ था, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे ने शिक्षा के बारे में ये कहा था। नेक्स्ट हम देखते हैं कि शिक्षा के उद्देश्य क्या बताए थे। तो इन्होंने पहले तो शिक्षा के बारे में कहा था कि हर एक सृष्टि के जो भी रचनाकार हैं, सो भी जो भी रचित हैं, जो भी सृष्टि में मौजूद हैं, सबसे समन्वय स्थापित करना ही शिक्षा का उद्देश्य अर्थ है, शिक्षा का मतलब है। अब उनको उन्होंने उद्देश्य के बारे में क्या कहा था, देखिए उद्देश्य के बारे में कहा था रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने कि शिक्षा के निम्नलिखित उद्देश्य होने चाहिए। अगर कोई बंदा शिक्षा हासिल कर रहा है तो उसे उसे ये चीज़ें प्राप्त होनी चाहिए। क्या क्या? सबसे पहले उसकी शारीरिक विकास होनी चाहिए, फिजिकल डेवलपमेंट, मानसिक विकास, मेंटल डेवलपमेंट, नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास, मोरल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट, और समस्त शक्तियों का विकास, डेवलपमेंट ऑफ ऑल पावर, ठीक है, सामाजिक विकास, सोशल डेवलपमेंट, राष्ट्रीय का विकास, राष्ट्रीयता का विकास, डेवलपमेंट ऑफ नेशनलिज्म और अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण का विकास, यानी कि डेवलपमेंट ऑफ इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। तो ये वो छह बिंदु हैं जिनका एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, सॉरी ये आठ वो बिंदु हैं, आठ वो उद्देश्य हैं जो कि शिक्षा के उद्देश्य माने गए हैं रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा। अब ये तो हेडिंग हो गए दोस्तों।
दोस्तों आप यहाँ पे वन बाई वन देख सकते हैं, ठीक है। तो पहला क्या था कि शारीरिक विकास यानी कि फिजिकल डेवलपमेंट। इसमें इन्होंने क्या कहा, टैगोर जी का विश्वास था कि स्वस्थ मन के लिए स्वस्थ शरीर परम आवश्यक है, ठीक है। उन्होंने इस बात पर बल दिया कि बालक का शारीरिक विकास करना शिक्षा का प्रथम उद्देश्य है। शिक्षा का उद्देश्य है कि शारीरिक तौर पे बच्चा स्वस्थ रहे, ठीक है। उनका कहना था कि शारीरिक विकास के लिए यदि आवश्यकता हो तो अध्ययन को कुछ समय के लिए छोड़ देना चाहिए। अगर आप फिजिकली फिट नहीं है तो थोड़ी देर बाद आप स्टडी कर लीजिए। उन्होंने शारीरिक विकास पे बहुत ज़्यादा जोर दिया, उन्होंने शारीरिक विकास को भी शिक्षा का उद्देश्य माना, ठीक है। अब देखिए शारीरिक विकास के लिए टैगोर ने पेड़ों पर चढ़ने, तालाब में गोते लगाने, ठीक है, फल को तोड़ने तथा प्रकृति के माता के साथ अनेक प्रकार के खेल कूद तथा व्यायाम को आवश्यक बताते हुए पौष्टिक भोजन पर बल दिया। अब इनका मानना था कि शिक्षा में कुछ एक्टिविटीज़ जैसे कि स्विमिंग करना, पेड़ पर चढ़ना, ठीक है, फल तोड़ना और अब योगा करना, इन सारी चीज़ों को भी इंक्लूड करना चाहिए जिससे शारीरिक विकास हो सके और शारीरिक विकास को शिक्षा का उद्देश्य माना, ठीक है। तो ऐसे ही आप यहाँ देख सकते हैं मानसिक विकास, ऐसे ही आप देख सकते हैं नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास, समस्त शक्तियों का विकास, ठीक है, और यहाँ पे सामाजिक विकास और राष्ट्रीयता की विकास और अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, क्योंकि ये ऐसे जनरल पॉइंट्स हैं जिसको आप स्वयं लिख सकते हैं, ठीक है। तो कोई ज़रूरी नहीं कि आप ये पॉइंट ही लिखिए, जो भी आपको समझ में आए अपने मन से, लेकिन हाँ हेडिंग याद रखिए क्योंकि एग्जाम्स में हेडिंग इंपॉर्टेंट रखते हैं, ठीक है। तो मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करने जा रहा, ओके। और इंग्लिश मीडियम वाले आप यहाँ पर देख सकते हैं physical development, mental development, moral and spiritual development, आप इसको पढ़ के समझ जाइए और स्वयं बना के लिखिए, ठीक है। इसमें ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि आपको प्रॉब्लम होगी, आप स्वयं बना के भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको है, इसकी स्क्रीनशॉट लेके समझ जाइए और स्वयं अपनी भाषा में इसको लिखिए, ओके। तो ये हो गया दोस्तों शिक्षा के उद्देश्य रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा शारीरिक विकास, मानसिक विकास, नैतिक एवं आध्यात्मिक विकास, समस्त शक्तियों का विकास, सामाजिक विकास, राष्ट्रीयता का विकास और अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण का विकास, ओके दोस्तों। अब हम नेक्स्ट मूव करेंगे दूसरों, टैगोर जी ने शिक्षा दर्शन के सिद्धांत क्या दिए। देखिए सबसे पहले आप सबको बताया कि टैगोर जी एक बेहतरीन रचनाकार थे, ठीक है, बेहतरीन वो एक दार्शनिक थे, विश्वविख्यात दार्शनिक थे, ठीक है। तो उन्होंने जब उनको रचनाकार कहा गया तो वो उन्होंने उन चीज़ों पे बल दिया। उन्होंने टैगोर जी के शिक्षा दर्शन में उन सिद्धांतों को भी इंक्लूड किया, जैसे कि छात्रों को में संगीत, अभिनय एवं चित्रकला की योग्यताओं का विकास किया जाना चाहिए, उनका ये सिद्धांत था शिक्षा का, ठीक है। दूसरा उन्होंने क्या दिया कि छात्रों में भारतीय विचारधारा, भारतीय समाज की पृष्ठभूमि का स्पष्ट ज्ञान प्रदान किया जाना चाहिए। भारत अपने देश के बारे में, अपनी पृष्ठभूमि के बारे में आप जानिए, उनका ये मानना था, उनका ये शिक्षा का सिद्धांत था। तीसरा देखते हैं कि छात्रों में उत्तम मानसिक मानसिक भोजन दिया जाना चाहिए जिससे उनका विकास विचारों के पर्यावरण में हो, ठीक है। उनको अच्छा भोजन देना चाहिए, ठीक है, जो उत्तम मानसिक और उत्तम अच्छी उनको भोजन देना चाहिए, ठीक है, उनका ये मानना था। और छात्रों को नगर की गंदगी, ये समझ जाइए, नगर की गंदगी से मतलब होता है ना कि जो भी ख़राब चीज़ें समाज में हैं उससे दूर होके, ठीक है, तो छात्रों को नगर की गंदगी और अनैतिकता, क्योंकि एक विद्यार्थी का धर्म विद्यार्थी होना होता है, उसकी ग्रंथ, उसकी शिक्षा, उसकी किताबें होती हैं, अनैतिकता से उसे दूर रहना चाहिए। तो उसी चीज़ को यहाँ पे कहा है कि छात्रों को नगर की गंदगी और अनैतिकता से दूर प्रकृति के घनिष्ठ संपर्क में रह के, इस स्वच्छ वातावरण में प्रकृति के घनिष्ठ संपर्क में रह के शिक्षा दी जानी चाहिए। मतलब इसका सिंपल से कहने का मतलब ये है कि स्कूल को या फिर शिक्षा के स्थान को राजनीतिक, धर्म और इन सारी बुराइयों से अलग रखना चाहिए, ठीक है। गंदी राजनीति और धर्म के नाम पे जो वाद विवाद और फसाद हैं उस चीज़ से शिक्षण संस्थान को दूर रखना चाहिए, उनके कहने का मतलब ये था। अब आइए, राष्ट्रीय हित रा, सॉरी शिक्षा राष्ट्रीय होनी चाहिए और उससे भारत के अतीत एवं भविष्य का पूर्ण ध्यान रखना चाहिए। मतलब अगर आप किसी चीज़ को शिक्षा दे रहे हैं तो भविष्य में क्या चीज़ें हो सकती हैं इसको आपको अभी तैयार रहना चाहिए। मतलब यहाँ पे राष्ट्रीयता की बात हो रही है कि शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए, शिक्षा का सिद्धांत की राष्ट्रीयता उसके अंदर हो। नेक्स्ट दोस्तों, शिक्षा का समुदाय के जीवन में घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है, उसे सजीव और गतिशील होने के लिए व्यापक दृष्टिकोण रखना चाहिए। ओके, सातवां देखते हैं, शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए। देखिए हिंदुस्तान के जितने भी विद्वान हैं ना, सबका ये मानना है कि शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए, क्योंकि विदेशी भाषा द्वारा अनंत मूल्यों को प्राप्त नहीं किया जा सकता। कैसे किया जा सकता है भाई? हमारी मातृभाषा ही हिंदी है। जिनकी मातृभाषा बंगाली हो, मराठी हो, वो शुरू से ही अपनी मातृभाषा में ही बात किए हैं, तो उस भाषा में किसी चीज़ों को अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को लिखा गया है कि शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होना चाहिए, ठीक है। आगे नेक्स्ट देखते हैं हम दोस्तों, आठवां पॉइंट क्या है। आठवां पॉइंट है इसमें शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए व्यक्ति के सभी जन्मजात शक्तियों एवं उनके व्यक्तित्व का सर्वांगीण एवं सामंजस्यपूर्ण विकास होना चाहिए। उनके व्यक्तित्व का सर्वांगीण विकास होना चाहिए, complete development, all round development. यहाँ पे सर्वांगीण विकास का मतलब होता है कि शारीरिक विकास, मानसिक विकास, बोधात्मक विकास, ठीक है। तो सर्वांगीण विकास मतलब हर एक तरीके से, बॉडी से, फीलिंग से, उनके दिमाग से, तो सर्वांगीण विकास होना चाहिए। इन्होंने ये टैगोर के शिक्षा दर्शन के ये सिद्धांत बिंदु आप देख रहे हैं। नौवां देखते हैं भाई, जनसाधारण को शिक्षा देने के लिए देशीय प्राथमिक विद्यालयों को पुनः जीवित किया जाना चाहिए। प्राथमिक विद्यालय जो हर एक गांव, मोहल्ले, गली में मौजूद होती हैं, अगर वो चीज़ें ख़त्म हो रही हैं तो उसे पुनः जीवित किया जाना चाहिए। और यथासंभव शिक्षा विधि का आधार जीवन, प्रकृति और समाज के वास्तविक परिस्थिति पे होनी चाहिए। इनका कहने का मतलब किताबी ज्ञान से दूर जो वास्तविकता ज्ञान है, जो समाज और प्रकृति का ज्ञान है, वह शिक्षा के सिद्धांत होने चाहिए, शिक्षा के पाठ्यक्रम में होने चाहिए। तो ये वो बिंदु थे इंपॉर्टेंट दोस्तों जो टैगोर जी के शिक्षा दर्शन के सिद्धांत माने जाते हैं। आप प्लीज़ इसे ज़रूर ज़रूर इसे समझ लीजिएगा और इसको एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम मूव करेंगे, और जो इंग्लिश मीडियम है, आई एम रियली सॉरी, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा, लेकिन प्लीज़ आप अगर समझ सकते हैं तो ठीक, आप इसको इंग्लिश में ईजिली ट्रांसलेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर नेक्स्ट हम मूव करेंगे दोस्तों, टैगोर जी ने कौन से शिक्षण विधियों को माना। एक्चुअली में देखिए, टैगोर जी ने यहाँ पे छः शिक्षण विधि यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, ओके। तो ये वो छह शिक्षण विधि हैं जो टैगोर जी का मानना था कि अगर इन विधियों के द्वारा पढ़ाया जाए तो बच्चों को इंटरेस्टिंग भी लगेगा, रुचिकर भी लगेगा और बच्चे शिक्षण के उद्देश्य को ईजिली प्राप्त कर लेंगे। वो छह विधि कौन से हैं दोस्तों? पहला था कि भ्रमण के समय पढ़ना। उनका मानना था कि बच्चों का मानसिक तौर पे रेडी होना इम्पॉर्टेंट है पढ़ाने के लिए। तो अगर बच्चे भ्रमण करके, मतलब कहीं टूर पे जा रहे हों, कभी कहीं रास्ते में, मतलब एक निश्चित स्थान पर पढ़ाने के वो पक्षधर नहीं थे। उनका मानना था कि बच्चों के पढ़ाने का स्थान बदलते रहना चाहिए, इससे बच्चे क्या होते हैं, फ्रेश होते हैं, उनका माइंड फ्रेश होगा और वो ईजिली चीज़ों को समझ सकेंगे। तो उनका मानना था भ्रमण के समय पढ़ना चाहिए, ठीक है। दूसरा उनका विधि था वाद विवाद तथा प्रश्नोत्तर विधि, ठीक है, डिस्कस करके पढ़ना, discuss and question answer method. उनका मानना था डिस्कस करके पढ़ना चाहिए। ये शिक्षण विधि बता रहे हैं, ठीक है, कौन कौन से विधि प्रयोग करना चाहिए पढ़ाने के लिए। दूसरा क्रियाविधि, एक्टिविटी मेथड, ठीक है, एक्टिविटी मेथड होना चाहिए पढ़ाने के लिए। दूसरा मातृभाषा द्वारा शिक्षण, मदर टंग में, मदर लैंग्वेज में, ठीक है, ये पढ़ाना चाहिए। और खेल द्वारा शिक्षण, ठीक है, खेल खेल में पढ़ा के बच्चों को पढ़ाना चाहिए। दूसरा था स्व स्वानुभव द्वारा शिक्षण, मतलब लर्निंग थ्रू एक्सपीरियंस, आप यहाँ पे अनुभव भी लिख सकते हैं, ठीक है, अनुभव द्वारा शिक्षण होना चाहिए। अनुभव द्वारा शिक्षण का मैं हमेशा एक एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है, खासतौर पर जब आप बीएड कर रहे हैं तो आपको माइक्रो टीचिंग कराया जाता है। ये क्या है, अनुभव द्वारा ही शिक्षण है, अनुभव आप सीख रहे हैं कि कैसे पढ़ाना है। इसी चीज़ को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है थोड़ा, आपको बस एक बार देख लेना है और अपनी भाषा में लिखिए, हेडिंग याद रखिए और अपनी भाषा में लिखिए। भ्रमण के समय पढ़ना, टैगोर जी का विश्वास था कि कक्षा में पढ़ाई जाने वाली शिक्षा का प्रभाव न तो बालक के मस्तिष्क पर पड़ता है न बालक के शरीर पर, ठीक है। ऐसी ऐसी मतहीन शिक्षा व्यर्थ है। उन्होंने कहा था कि ऐसे क्या फ़ायदा। वो कहते थे कि भ्रमण के समय बालकों की मानसिक सशक्तियाँ सतर्क रहती हैं, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, जब हम घूमते हैं तो कितने एक्टिव रहते हैं। अतः वे अनेक विषयों को प्रत्यक्ष रूप से देखकर देखकर उनके विषय में ज्ञान को सरलता से प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। इसी दृष्टि से टैगोर के ही शब्द हैं कि भ्रमण के समय पढ़ना शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है, ठीक है। तो टैगोर जी ने खुद अपने ही शब्दों में कहा है कि भ्रमण के समय पढ़ना शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है। क्यों? क्योंकि उनका मानना है कि चीज़ों को देखकर, प्रत्यक्ष रूप से देखकर ईजिली उसको समझा जा सकता है। तो ठीक है, इसको आसान भाषा में आप अपनी भाषा में लिखिएगा, ठीक है। तो पहला टॉपिक क्या था? भ्रमण के समय पढ़ना। नेक्स्ट हम मूव करेंगे दोस्तों वाद विवाद प्रश्नोत्तर विधि, मतलब डिस्कस करके पढ़ना। इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको जान, जानकारी ना हो, आप ज़रूर जानते होंगे। लेकिन टैगोर जी का विश्वास था कि वास्तविक शिक्षा केवल पुस्तकों को रट लेने तक ही सीमित नहीं होती, अपितु वह जीवन तथा समाज के अध्ययन पर आधारित होती है। वे कहते थे कि बालक को प्रश्नों तथा उत्तरों के द्वारा शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। यही नहीं, उनके समक्ष अनेक प्रकार की समस्याएं रखनी चाहिए जिससे कि वो इन समस्याओं को हल वाद विवाद द्वारा आसानी से कर सकें। अनेक प्रकार की परिस्थितियां रखिए जिसको वो डिस्कस करके उन समस्याओं को हल करें और एस, इस, इस तरीके से वो क्या करें, सीखें, ठीक है। नेक्स्ट तीसरा मेथड देखेंगे। तीसरा मेथड है क्रियाविधि। क्रियाविधि में वही चीज़ें होंगी कि बहुत सारी क्रियाएं दो ताकि वो करके सीखने पे, अ, बल दे, करके सीखे बच्चे। टैगोर ने क्रिया सिद्धांत को विशेष महत्व प्रदान किया। उनका विश्वास था कि क्रिया शरीर एवं मस्तिष्क दोनों को शक्ति प्रदान करती है, इसलिए उन्होंने शांति निकेतन में किसी न किसी दस्तकारी को सीखना अनिवार्य कर दिया था, ठीक है। कोई ना कोई आपको स्किल सीखना वहाँ पे कंपलसरी था। टैगोर जी ने कार्य के सिद्धांत पर इतना विश्वास करते थे कि यदि कोई बालक शिक्षा प्राप्त करते समय भी उनसे पूछे क्या मैं दौड़ जाऊं, तो वह कहते थे अवश्य, ठीक है। उनका विश्वास था कि पेड़ पर चढ़ने, फल तोड़ने तथा कूदने फांदने से थकावट दूर हो जाती है, जिससे बालक ज्ञान प्राप्त करने के लिए अच्छी दशा में आ जाता है। तो उनका मतलब था क्रिएटिविटी होना चाहिए, थोड़ा एक्टिविटी होना चाहिए, ठीक है। इसीलिए स्पोर्ट्स, अ, पीरियड्स रखा जाता है। बच्चों को पढ़ाते समय थोड़ी अंताक्षरी, थोड़ी कबड्डी या थोड़ा गेम खिलाना, तो ये उसी का एक मेथड है। नेक्स्ट था दोस्तों मातृभाषा में शिक्षण। इसमें बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है कि टैगोर जी का मातृभाषा का मानना था कि मातृभाषा में पढ़ाना, शिक्षण कराना आसान होता है, बच्चों को समझने में फ़ायदा होती है, ठीक है। नेक्स्ट हम मूव करेंगे खेल के द्वारा शिक्षण। वही अभी बात की गई कि टैगोर जी का कहना था कि बालकों को शिक्षण खेल द्वारा दे दिया जाना चाहिए, क्योंकि खेल द्वारा शिक्षण उत्तम होता है, क्योंकि खेल में बालक रुचि लेते हैं, आनंद का अनुभव करते हैं तथा स्वतंत्रता का भी अनुभव करते हैं। इसमें शिक्षण मनोरंजन तथा सरल हो जाता है, ठीक है। अब दूसरा क्या भाई, अ-, अनुभव द्वारा शिक्षण, learning through experience. Tagore ji का विश्वास था कि शिक्षा इस प्रकार किया जाना चाहिए कि शिक्षा में बालक स्वयं के अनुभव से चीज़ों को सीख सके, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों उनकी विधियाँ, ठीक है, कौन से मेथड यूज़ करने चाहिए सीखने के लिए। इंग्लिश, ये इंग्लिश मीडियम वाले लोग आप प्लीज़ हेडिंग याद रखिए, और मैं उम्मीद करता हूँ कि हेडिंग अगर याद है तो आप स्वयं देखिए, हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम हो, ये चीज़ें तो सारे लोग कोई रटने वाला नहीं है और रटिएगा भी मत, ठीक है।
क्रियाविधि, मातृभाषा, ये अपने शब्दों में इसको लिखना है, आपको बस हेडिंग याद रखना है। कौन सी हेडिंग, ये जो चीज़ छः पॉइंट्स है आपको वो याद रखना है, ठीक है, चाहे हिंदी मीडियम हो या इंग्लिश मीडियम हो, उसके अंदर तो आपको स्वयं अपनी सोच समझ और अपनी भाषा में लिखना है, ठीक है। तो ये था दोस्तों छह शिक्षण विधियाँ, कौन से विधि से पढ़ाना है बच्चों को। अब एक छोटी सी पॉइंट्स मैं चाहता हूँ कि हर एक पॉइंट्स आपको कवर अप कर दूँ ताकि आपको कोई दूसरी वीडियो देखनी ना पड़े, ठीक है। तो नेक्स्ट एक दोस्त है कि पाठ्यक्रम, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर जी ने एक पाठ्यक्रम बनाया था, ठीक है, और वो पाठ्यक्रम के बारे में उनका क्या कहना था, उनका कहना था कि पाठ्यक्रम एक विस्तृत होना चाहिए, ठीक है। टैगोर जी पाठ्यक्रम को विस्तृत बनाने के पक्षधर थे। उनके अनुसार पाठ्यक्रम ऐसा हो, इतना बड़ा हो कि उसके अंदर ही, उसकी परिधि में ही बालक जीवन के सभी पक्षों का विकास हो सके, ठीक है। तो टैगोर जी का यही कहना था। उनके अनुसार पाठ्यक्रम इतना व्यापक होना चाहिए कि उसकी परिधि में बालक के जीवन के सभी पक्षों का विकास हो सके। अतः बालक के लिए समुच्चय विकास के लिए क्रिया प्रधान पाठ्यक्रम का निर्माण होना चाहिए। क्रिया प्रधान मतलब जिसमें करके सीखने पे बल दिया जाए, ठीक है। अब देखिए, अपने विद्यालय निकित शांति निकेतन में उन्होंने एक पाठ्यक्रम प्रस्तुत किया था जिसका रूप निम्नलिखित है। उन्होंने विषय में क्या रखा था? मातृभाषा, संस्कृत, अंग्रेजी, इतिहास, भूगोल, प्रकृति अध्ययन, कला और संगीत। उन्होंने इस विषय को अपने पाठ्यक्रम में रखा था और वो चाहते थे कि हर एक पाठ्यक्रम में ये विषय रहें। और उपयोगी वस्तु उन्होंने क्या रखा था भाई? उन्होंने रखा था कि इसके अंतर्गत बागबानी, मतलब बच्चों को पाठ्यक्रम में बागबानी करना सिखाया जाए। यहाँ देखिए, बागबानी करना, कृषि खेती करना, क्षेत्रीय अध्ययन करना, ठीक है, ब्रह्मांड के विभिन्न वस्तुओं का संग्रह एवं प्रयोगशाला कार्य, प्रैक्टिकल कार्य। तो उन्होंने ये चीज़ें पे जोर दिया था। और अन्य क्रियाओं में उन्होंने क्या रखा था भाई? खेलकूद, नाटक, संगीत, नृत्य, मौलिक रचना और ग्रामोत्थान तथा समाज सेवा कार्य। तो अपने अपने विद्यालय शांति निकेतन में जो पाठ्यक्रम बनाया था उसकी रूपरेखा कुछ इस प्रकार है, ठीक है। तो पाठ्यक्रम में उन्होंने क्या कहा था? वो व्यापक होना चाहिए और उन्होंने पाठ्यक्रम में इन बिंदुओं को अंकित किया था, ठीक है। आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। Last but not the least, Tagore ji का क्या मानना था कि एक शिक्षक का स्थान क्या है बालक के विकास में। तो टैगोर शिक्षा दर्शन में शिक्षक का क्या महत्व होना चाहिए, शिक्षक का क्या स्थान होना चाहिए। तो टैगोर जी की दृष्टि से शिक्षक ज्ञानी, संयमी एवं बच्चों के प्रति समर्पित होना चाहिए, ठीक है। शिक्षक के विषय में टैगोर जी का विचार पूर्णतः परंपरावादी थी, ठीक है। गुरुदेव के अनुसार, गुरुदेव कौन, रविंद्रनाथ टैगोर जी के अनुसार शिक्षक के बिना शिक्षण संभव नहीं है, शिक्षा बिना शिक्षक के संभव नहीं है। अब उन्होंने कुछ जिम्मेदारियां बताई शिक्षक को किस प्रकार होना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि शिक्षक एवं बालकों के को समान रूप से सांस्कृतिक परंपराओं का अनुसरण एवं सत्य की खोज करनी चाहिए। ऐसा नहीं कि बस विद्यार्थी ही पढ़े, नहीं, शिक्षक खुद भी पढ़ता रहे, वह सांस्कृतिक परंपराओं का अनुसरण और सत्य की खोज में लगा रहे। कौन? शिक्षक।
दूसरा उन्होंने शिक्षक के बारे में कहा था कि शिक्षक को ऐसे वातावरण का निर्माण करना चाहिए जिससे बालक अनुभव द्वारा अधिक सरलता एवं दक्षता से चीज़ों को सीख सके, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने कहा था शिक्षक का कोई भी कार्य बालक के रचनात्मक शक्ति का दमन करने वाला और उसकी उल्लासवर्धक वृत्तियों में बाधक नहीं होना चाहिए। कोई भी उसकी कार्य, मतलब ऐसा नहीं कि उसको डांट दे या फिर उसको भगा दे, कोई ऐसा कार्य बिल्कुल ना करे शिक्षक जो कि बालक के रचनात्मक शक्तियों का दमन करे, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों, शिक्षक को शिक्षण विधियों में, जीवन के सिद्धांतों में, मानव आत्मा की पवित्रता और व्यक्तिगत प्रेम में विश्वास करना चाहिए, ठीक है। इन सब चीज़ों पे उसको विश्वास करना चाहिए। और last but not the least, शिक्षक को बालक को प्रेरणादायी मोटिवेट करके शिक्षाप्रद अनुभव प्रदान करना चाहिए, न कि किसी पुस्तकीय ज्ञान, क्योंकि ऐसा करने से वह बालक को ज्ञान अर्जन कराने की प्रेरणा नहीं दे सकता। अब सिंपल सी बात है कि एक चीज़ होता है कि लोग बच्चों को सिखा देना और एक चीज़ होता है कि बच्चों को ऐसे मोटिवेट करना कि वो खुद से चीज़ों को सीखें, खुद से उनके अंदर वो ऊर्जा उत्पन्न हो कि वो सीखने के लिए आगे बढ़े। तो उन्हीं ने उन, इसी चीज़ को उन्होंने कहा है कि बालक को प्रेरणादायी शिक्षाप्रद अनुभव प्रदान करना चाहिए, ना कि पुस्तक ज्ञान, ठीक है, क्योंकि जब हम प्रेरणा देंगे तो बच्चे स्वयं से ही सीखेंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर जी के इस शिक्षा दर्शन में इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं, क्योंकि विस्तृत आप जान चुके हैं, समझ चुके हैं। और रही बात लिखने की, तो आप उसको अपने शब्दों में लिख सकते हैं, क्योंकि अगर आप ये समझ गए हैं कि शिक्षा के, शिक्षक के स्थान, शिक्षक के महत्व क्या बताया था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, आप इजीली लिख सकते हैं। तो थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं कि इस वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ा, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने शिक्षक का क्या महत्व और स्थान टैगोर जी के द्वारा था, हमने ये जाना, और साथ ही साथ जाना टैगोर जी ने पाठ्यक्रम के बारे में क्या कहा था, ठीक है, और पाठ्यक्रम का रूप क्या उन्होंने शांति निकेतन में दिया था। तो अगर पाठ्यक्रम के बारे में आए तो ये आप इजीली लिख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, टैगोर जी ने जो शिक्षण विधियां अपनाई थी और जो शिक्षण विधियों को अपनाने के लिए कहा था, वो छह शिक्षण विधियां यहाँ पे हैं। भ्रमण के समय पढ़ना, वाद विवाद और प्रश्नोत्तर से पढ़ना, क्रिया विधि से पढ़ना, मातृभाषा में पढ़ना, खेल कूद द्वारा पढ़ना और स्वयं के अनुभव द्वारा पढ़ना, ठीक है। तो ये शिक्षण विधि बताई थी, इस, इस विधि के द्वारा शिक्षण का कार्य करना चाहिए। नेक्स्ट हमने इनके शिक्षा दर्शन के 10 सिद्धांत देखे दोस्तों, प्लीज़ इसकी स्क्रीनशॉट आप जरूर ले लीजिएगा। और इसके साथ हमने देखा कि क्या उद्देश्य थे टैगोर जी के शिक्षा दर्शन के, ठीक है। और साथ ही साथ हमने जाना कि टैगोर जी ने स्वयं शिक्षा को कैसे परिभाषित किया था, और थोड़ा सा हमने टैगोर जी के जीवन परिचय के बारे में जाना कि उनकी जन्म कब हुई थी, ठीक है, और वो एक विख्यात कवि, साहित्यकार, दार्शनिक और भारतीय साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता थे। और गुरुदेव जी प्रथम ऐसे व्यक्ति थे पूरे एशिया में जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। और भारत के राष्ट्रगान जनगण मनगण और बांग्लादेश के राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला के रचयिता कौन थे भाई?
रविन्द्रनाथ टैगोर जी थे। तो दोस्तों मेरी कोशिश थी कि आपको ये चीज़ें समझा दें, उम्मीद है आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा, आप एक बार अपनी सीरीज ज़रूर खोलिए, अपनी बुक ज़रूर खोलिए, स्वयं अध्ययन ज़रूर करिए और डाउट जो भी हो वो क्लियर कर लीजिए, ठीक है। तो ओके दोस्तों, इस टॉपिक पे और इस वीडियो में हमारा और आपका साथ यहीं तक है। मैं उम्मीद करता हूं और मैं आशा करता हूं कि मैं सफल रहा आपको रविन्द्रनाथ टैगोर जी के शिक्षा दर्शन, शिक्षा के उद्देश्य और सिद्धांत को समझाने में। फिर भी अगर कहीं त्रुटि हो, कहीं चीज़ें रह गई हो, उसके लिए मैं, मैं क्षमा चाहता हूँ, ठीक है। आप प्लीज़ इस चीज़ को आप एक बार सेल्फ, सेल्फ स्टडी ज़रूर कर लीजिएगा, ओके। फिर भी अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी आपको अच्छी लगी हो और अगर चीज़ें समझ में आई हो, मुझे बहुत खुशी होगी कि अगर आप कमेंट बॉक्स में आके मेरी जो भी अगर फीडबैक हो, अच्छी लगी हो तो वो कह दें, अगर अच्छी नहीं लगी हो तो वो भी कहें, ताकि मैं अपनी अगली वीडियो को सुधार करूंगा, ओके। मैं अपनी पूरे वीडियो में कहीं नहीं कहता कि सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, क्योंकि मैं बिलीव करता हूं अगर आपको जानकारी अच्छी लगी होगी तो आप स्वयं ही ये चीज़ें कर देंगे, ओके दोस्तों। बहुत खुशी होगी मुझे अगर आप कमेंट में फीडबैक देते हैं। शुक्रिया दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, मिलते हैं कमेंट बॉक्स में। प्लीज़ अपना खूब ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए, अपनी पढ़ाई चीज़ों को कभी मत छोड़िए और यूट्यूब का सही इस्तेमाल करिए। एक विद्यार्थी को हर जगह से ज्ञान और शिक्षा प्र-, अ, प्राप्त करना चाहिए। यूट्यूब का भी आप सही इस्तेमाल करिए और यूट्यूब से भी आप अपने ज्ञान और शिक्षा संबंधित वीडियो ही देखिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, मिलेंगे कमेंट बॉक्स में। अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।